साथियों नमस्कार, स्वागत अभिनंदन एक बार फिर से आप सभी का मेरी क्लास में। तो साथियों, आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले आ, मुझे याद आ रहा है स्वामी विवेकानंद जी का एक कोटेशन और मैं आपसे उसे शेयर करना चाहूँगा। उन्होंने कहा था कि arise awake and don't stop till you reach your goal, यानी जब तक आप अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं कर लें, खड़े हो जाओ, आगे बढ़ो, जग जाओ और तब तक मत रुको जब तक कि अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लो। तो इसी भावना के साथ आज की क्लास शुरू करते हैं। आइए एक साथ एक चीज़ और, क्लास शुरू करने से पहले आप सभी को चंद्रयान तीन के successfully on the surface of the moon land होने पर आप सभी को बधाई। तो आइए शुरू करते हैं। अगली सुबह टेरो आमतौर की बजाय ज़्यादा जल्दी अपने बिस्तर से कूद करके बाहर आया, यानी कूद करके बाहर आया या कूद करके उठा या बिस्तर से निकला, बात एक ही है, यानी jumped out of his bed, jumped out of his bed. याद रखिए इसको, जैसे कूद करके बिस्तर से कूद करके बाहर आया मतलब jumped out of his bed. इसको हम इस तरह लिखेंगे यहाँ पर, jumped out of his bed. अगली सुबह यानी next morning, next morning, next morning Taro, Taro, Taro ने क्या किया? Jumped out of his bed. Taro jumped out of his bed. और आगे लिखा हुआ है आमतौर की बजाय ज़्यादा जल्दी, आमतौर की बजाय ज़्यादा जल्दी। तो ज़्यादा जल्दी का मतलब होता है, मतलब जल्दी का मतलब होता है अर्ली, और यहाँ पर है ज़्यादा जल्दी, तो ये कंपेरेटिव डिग्री है, comparative degree of the adjective. तो अर्ली यानी अर्लियर, और सुपरलेटिव डिग्री क्या होगी? The earliest. तो यहाँ पर हम कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे अर्लियर। तो next morning Taro jumped out of his bed earlier, ज़्यादा जल्दी, आम तौर की बजाय, अर्लियर बजाय या अपेक्षा, तो देन आमतौर का मतलब होता है usually, U S U A double L Y. तो इस तरह हमने बड़ी आसानी के साथ यहाँ इस सेंटेंस का इंग्लिश में ट्रांसलेशन कर दिया कि next morning Taro jumped out of his bed earlier than usually. Next sentence देखिए, उसका मुंह सूख गया था और उसका चेहरा पसीने से गीला हो गया था, यानी उसका मुंह यानी his, his mouth, his mouth सूखना यानी ड्राई, तो his mouth was dry, और एंड लगा करके दूसरा सेंटेंस भी इसमें जुड़ा हुआ है, उसका चेहरा पसीने से गीला हो गया था। गीला मतलब वेट और पसीना मतलब sweat, S W E A T. अब आपको जमाना है सिर्फ एंड उसका चेहरा यानी his face, his face was wet, गीला हो गया। किससे गीला हो गया? विद स्वेट, विद स्वेट। ये लीजिए, ये इस तरह हमने इसका यहाँ पर अनुवाद कर दिया, ट्रांसलेशन कर दिया इन इंग्लिश। नेक्स्ट सेंटेंस है, काश मेरे पिताजी भी मेरे जैसे ही गर्म होते। काश, जब भी काश आएगा इफ ओनली का यूज कीजिए, तो इफ ओनली से आप इसे शुरू करो। इफ ओनली, इफ ओनली मेरे पिताजी, my father, if only my father was, मेरे जितने ही गर्म होते या मेरे जैसे ही गर्म होते, बात एक ही है। तो my, if only my father was as warm, गर्म, गर्म मतलब वार्म, एज मेरे, यहाँ पर लिखेंगे इसको आई और ये full stop. If only my father was as warm as I. Next sentence, Taro याद नहीं कर सका, टेरो याद नहीं कर सका, आगे देखेंगे फिर, पहले इसको यहाँ शुरू करते हैं। टेरो याद नहीं कर सका तो could not remember, could not remember. कभी जंगल के उस बाग में एक बहती हुई जलधारा को सुना या देखा हो। कभी, कभी का मतलब होता है एवर, तो ever, could not remember ever, सुना या देखा हो, सीइंग और हियरिंग, इफ एवर सीइंग और हियरिंग, क्या चीज़ देखी नहीं, क्या चीज़ देखी या सुनी, क्या चीज़ नहीं देखी या नहीं सुनी, क्या चीज़, एक बहती हुई जलधारा। तो एवर सीइंग और हियरिंग एक बहती हुई जलधारा, बहती हुई मतलब रशिंग, एक यानी ए, ए रशिंग, ए रशिंग, जलधारा मतलब stream, S T R E A M, stream. कहाँ पर? जंगल के उस भाग में, जंगल के उस भाग में, यानी in that part of the forest, in that part of the forest, in that part of the forest. तो बहुत ही आसान है सब कुछ। अब नेक्स्ट देखिए, बस बशर्ते कि आपको विवेकानंद जी का कोटेशन हमेशा दिमाग में याद रहे। हाँ, नेक्स्ट देखिए, उसके हाथों से कुल्हाड़ी छूट गई और वह आवाज़ की दिशा में दौड़ा। उसके हाथों से कुल्हाड़ी छूट गई, एक्स ड्रॉप्ड हो गई उसके हाथों से, तो द एक्स dropped out of his hand. The axe dropped out of his hand और वह आवाज़ की दिशा में दौड़ा। एंड एंड और वह तो ही दौड़ा मतलब रैन, ही रैन, कहाँ दौड़ा? आवाज़ की दिशा में। He ran in the direction, in the direction किसकी दिशा? Of sound, of sound. The axe dropped out of his hand and he ran in the direction of the sound. ये लीजिए। अब देखिए नेक्स्ट, टेरो ने तेजी से उस घड़े को भर लिया जो उसके पास था और घर की जल्दी की, मतलब घर जाने की जल्दी की, एक ही बात है। टेरो ने तेजी से, तेजी से मतलब क्विकली, भर लिया मतलब फिल कर लिया, पिचर, घड़ा मतलब पिचर, तो इसी तरह अब इनको जमाना है। तो टेरो क्विकली, क्विकली फिल्ड, भर लिया, फिल्ड क्या भर लिया? द पिचर, द पिचर जो उसके पास था। तो Taro quickly filled the pitcher he had, he had with him, जो उसके पास था, विद हिम। और क्या किया उसने? और घर की जल्दी की, यानी घर जाने की जल्दी की। एंड हरी, हरी यानी जल्दी करना, हरीड सेकंड फॉर्म लगाएंगे, हरीड होम मतलब घर जाने की जल्दी की, हरीड होम। नेक्स्ट देखिए, वृद्ध व्यक्ति उस सेक से प्रसन्न हो गया, यानी वो सेक जो लेकर के आया था, जो पानी लेके आया था घड़े में, उसको पी करके उसके पिताजी बहुत प्रसन्न हो गए, या उस, जो कि वृद्ध व्यक्ति थे, तो वृद्ध व्यक्ति, तो the old man, the old man प्रसन्न हो गया। प्रसन्न होना मतलब डिलाइट, डिलाइटेड, प्रसन्न हो गया, डिलाइटेड, डिलाइटेड। तो the old man delighted with the sake, with the sake. तो साथियों नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, एक और नई टॉपिक के साथ। वैसे करंट में हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो ट्रांसलेशन का चल रहा है, और ट्रांसलेशन से के साथ साथ ही हम ग्रामरली जो और चीज़ें हैं वो भी हम सीख रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ दिन तक हम इसको कंटिन्यू रखेंगे, जिससे कि आपकी ग्रामर भी साथ-साथ मजबूत हो जाए, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें यहाँ पर आती है। आ, तो इसी सिलसिले को आगे रखेंगे। तब तक के लिए have a nice time. Thank you very much for watching.